तो चलिए स्टूडेंट आगे एक टॉपिक और इसमें हमारा छूट गया था आपका एम एस एक्सेल में, जो कि एक PIVOT टेबल का आपका आता है, यानी कि आपको कोई चार्ट बनाना पड़ता है या पाई चार्ट बनाना बनाना पड़ता है या कोई PIVOT टेबल टाइप में आपको दर्शाना पड़ता है, कोई भी आपका डेटा हो सकता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे लिखा गया कंपनी का रिकॉर्ड है, सेल्स का रिकॉर्ड है, मंथ वाइज उसको यहाँ पे डिक्लेयर करना होता है। तो एक ये क्वेश्चन भी आपका आता है, मेरे मन से आया भी है कई बार ये क्वेश्चन, ठीक है, तो इसको भी आप समझ लें। बाकी ये जितने भी इसमें सोल्यूशन दिए गए हैं ये मैंने सारे ही आपको करवा दिए हैं वो पुरानी वीडियोस में, आप उसको प्लीज़ जरूर देख लें, इसीलिए मैं कह रहा हूँ वो प्ले लिस्ट जरूर देख लें, तो मैं ऑलरेडी इसको करवा चुका हूँ, ठीक है। और कुछ जो नए क्वेश्चन है वो मैं आपको इसमें बता दे रहा हूँ। तो एक मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा देता हूँ कैसे पाई चार्ट पे काम करते हैं। तो हम ओपन करते हैं एम एस एक्सेल को, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा होता है, आपको रो एंड कॉलम में डेटा को फिलअप करना होता है, उसके बाद उनको सिर्फ कन्वर्ट कर दे, कर, कन्वर्ट कर देना होता है टू डी या थ्री डी के फॉर्म में, जैसा भी आप चार्ट में चाहते हैं, ठीक है। तो बहुत ईजिली आप उसको कर, कर सकते हैं, इसमें कोई भी कठिन काम नहीं है। तो अभी आपको हम बता देते हैं फटाफट। अब जैसे कि मान लीजिए यहीं पे डेटा दिया गया है, जैसे कि सेक्टर दिया है, फिर जनवरी फरवरी, तो सेक्टर में यहाँ पे आप जो भी सेल्स कर रहे हैं, मोबाइल है, प्रिंटर है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, ठीक है, जनवरी फरवरी मार्च में कितना आपने सेल्स किया वो सारा चीज़ उनका टोटलिंग, तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए आप कोई शॉप है तो, तो आप यहाँ पे इस प्रकार से लिख सकते हैं। मान लीजिए हम यही एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। तो हमने मान लीजिए लिख दिया सेक्टर, सेक्टर आपके पास कौन सा है, पीसी बेच रहे हैं, ठीक है, आप लैपटॉप परचेज कर रहे हैं, ठीक है, इस प्रकार से लैपटॉप हो गया, डेस्कटॉप हो गया, ठीक है, मोबाइल हो गया आपका, प्रिंटर हो गया, ठीक है। इस प्रकार से आप कुछ भी बना सकते हैं, इसमें रैम लिख सकते हैं, हार्ड डिस्क लिख सकते हैं, तो तमाम तरह का डेटा आप यहाँ पे लिख सकते हैं। इस प्रकार से आपका हो जाएगा। मान लीजिए इसको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं जिससे कि आपको और अच्छे समझ में आए, ठीक है। यहाँ पे आपको जैसे कि इसमें लिखा गया है जैसे कि जनवरी फरवरी मार्च में कितनी सेल्स हुई है, तो वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। इस प्रकार से आप डाल सकते हैं जैन, फेब, ठीक है, मार्च, अप्रैल और मई, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। बाकी आपका जितना सेल्स हुआ हो उतना आप यहाँ पे टोटल उसका अमाउंट लिख दें, जैसे कि बारह सौ, चौदह सौ, एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। इस प्रकार से आप डेटा को फिलअप कर सकते हैं। अब आप चाहते हैं सेम डेटा आपके में आ जाए तो उसको उठा के पूरा ऐसे कर दीजिए, सभी में सेम डेटा आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इनका टोटल आप निकाल सकते हैं, तो यहाँ पर लिख लें टोटल, ठीक है, इन सबका टोटल जो है वो आप यहाँ पे कैलकुलेट इजीली कर सकते हैं उठा के ऑटो सम करके, ठीक है। सेम डेटा आप सेम डेटा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने एक पूरी सीट तैयार कर ली। अब आपको क्या करना है, इंसर्ट कराना है जैसे कि इसको पाई चार्ट में या बार में, एरिया में, सेक्टर में कैसे भी करवा सकते हैं यहाँ से, ठीक है, ईजिली कर सकते हैं। अब जैसे कि इसमें देखिए बोला गया एंटर करना है आपको डेटा को और सेव करना है सेक्टर नाम से, तो हमने ये तो बना लिया पूरा डेटा को, ठीक है। इसको आप यहाँ पे जाके सेव कर सकते हैं, सेक्टर नाम की फाइल्स इसको आप सेव कर सकते हैं, ठीक है। Using appropriate formula to calculate total of each sector, तो हमने फॉर्मूला यहाँ पे लगा दिया। देखिए सम सी टू और सी एट, इसमें फॉर्मूला लगा हुआ है डी टू डी एट, इस प्रकार से फॉर्मूला लगा सकते हैं। हमने आपको ऑटोमेटिक समझा दिया, ठीक है। उसके बाद है create at three D column show the sector all data in for month के अनुसार। तो सिंपल सा है, आपको इसको पूरा सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको सेलेक्ट करने के साथ ही हमको जो जाना है वो क्या कह रहा है यहाँ पे, create a three D column chart बनाना है, ठीक है। तो ये देखिए कॉलम है, कॉलम चार्ट में थ्री डी वाले में जाना है, तो कोई सा भी आप ले सकते हैं इसमें पर ग्राफ इस प्रकार से। इसका देखिए पूरा मंथ वाइज जो आपका ग्राफ थ्री डी में आ जाएगा। तो इसमें सबसे ज़्यादा दे सकते हैं टोटल जो आपका ये आ रहा है, ठीक है। पीसी आपके कितने पीछे हैं वो आपका यहाँ पे दिखा रहा है ग्राफ में, मई में, अप्रैल में, वो सारा देखिए यहाँ पे सब दिखा रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको क्रिएट किया जाता है। समझ में आ गया, बहुत ही सिंपल सा है, इसको आप मंथ वाइज क्रिएट कर सकते हैं ईजिली। तो यही आपको वहाँ पे करके दिखाना था। तो अब इसको आप कॉपी में कैसे करेंगे, काफ़ी बच्चे पूछ रहे हैं कि सर इसको कॉपी में कैसे लिखा जाएगा, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं आपको बता रहा था कि कैसे इसको हमको कॉपी में लिखना होता है। देखिए सिंपल सा है, आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी वहाँ पे, ठीक है। ये आपको कंप्यूटर पर करके दिखाना होता है, लेकिन आप इसको लिखेंगे कैसे, सिंपल सा है। आपको जैसे इसमें लाइनें आपने खींची हैं, ये देखिए अगर इसको हम बॉर्डर बना देते हैं इस प्रकार से यहाँ पे ले जाके, मान लीजिए हम इसको ऑल बॉर्डर कर देते हैं, तो इस प्रकार से आपको एक बॉर्डर बना लेना है अपने कॉपी में स्केल के माध्यम से, या स्केल, स्केल से बना देंगे तो बेस्ट रहेगा। इसलिए आप प्रैक्टिकल के समय स्केल, पेंसिल, रबड़, कटर सब कुछ लेके जाइए करें, वहाँ पे आपको हेल्प मिलेगी। तो इस प्रकार से आप हेडिंग बना लें, जैसे कि मान लीजिए मैं अभी प्लेन टेक्स्ट ले लेता हूँ यहाँ पे नोटपैड पे, इस पर आपको बता देता हूँ पेन के माध्यम से। जैसे कि मान लीजिए ये है आपका, ठीक है। तो आपने लाइन यहाँ पे खींच ली, इस प्रकार से कॉपी आपको जो मिलेगी व्हाइट पेपर वहाँ मिलता है आपको, ठीक है। इस प्रकार से आपने पूरा बना लिया, यहाँ पे आपने लिख दिया सेक्टर, यहाँ पे मंथ डाल दिया, इस प्रकार से आपको लिख देना है इसमें लाइन वगैरह खींच के अपने अनुसार। तो ऐसे आपको इसमें वहाँ पे एक टेबल बना के चले आना है, ठीक है। नीचे जो टोटल है वो टोटल वगैरह लिख देना है, बाकी आपको ग्राफ नहीं बनाना है, ग्राफ आपको उसमें बना रहेगा आपका कंप्यूटर में, ठीक है। तो इतना आपको करना है सिंपल सा, आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। इस प्रकार से दूसरा इसमें बोल रहा है आपका करना है हमको three D pie chart show करना है जनवरी की सेल या किसी की सेल। तो सिंपल सा हमको क्या करना है, पाई चार्ट बनाना है, तो इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है। हमको जनवरी की सेल्स का वो पाई चार्ट बोल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से जनवरी की सेल को सेलेक्ट करें और इंसर्ट पे जाएं, पाई चार्ट पे क्लिक करें, थ्री डी हमको बनाना है, तो हमारे पास जनवरी का पाई चार्ट थ्री डी इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। जनवरी में कितनी सेल्स हुई है, पीसी की कितनी लैपटॉप की, वो यहाँ पे ग्राफ वाइज दिखा देगा। इनका कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से और इसको डिजाइनिंग कर सकते हैं, तमाम सारे ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, ठीक है। मिक्स करना चाहते हैं तो मिक्स कर सकते हैं, जैसा चाहते हैं आप वैसा बना सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है।
तो ये है स्टूडेंट, इसमें कोई ज़्यादा कठिन काम नहीं है। देखिए इसमें आप परसेंटेज वगैरह का ऑप्शन भी होता है, आप परसेंटेज दे सकते हैं। जनवरी में देखिए कितना परसेंटेज सेल्स हुआ, ये सारी चीज़ें सब कुछ आप इसमें कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं, मल्टी इस प्रकार से देख सकते हैं। फिफ्टी परसेंट आपका जो है सबसे ज़्यादा जो वो कौन सा पार्ट है आपका रैम वाला, लैपटॉप वाला पार्ट है जो सबसे ज़्यादा आपका इसमें बिका है, ठीक है। तो इस प्रकार से आ, अभी तो ये खाली जनवरी का है, अगर आपसे पूरे का बोला जाए तो आप पूरे का भी बना सकते हैं। हमने सिर्फ जनवरी का बोला था इसमें, अगर पूरे पे बनाना है तो पूरे को सेलेक्ट करके इंसर्ट करा के पाई चार्ट पे जाके और थ्री डी वाले पे आप क्लिक कर देंगे तो देखिए सभी का आ जाएगा, ठीक है। तो हर मंथ का भी बना सकते हैं, अलग अलग बना सकते हैं, जैसा उसमें कहा जाए, जैसी कंडीशन आपको दी जाए उसके अनुसार ही आप इस पर काम करें, ठीक है। तो आशा करते हैं अब आपको समझ में आ गया हो किस प्रकार से पाई चार्ट पे काम करना होता है और कैसे अलग अलग कॉलम बनाए जाते हैं। तो किसी पे भी कोई भी कॉलम बना सकते हैं, यहाँ पे तमाम तरह के बार बनाना चाहते हैं इस प्रकार से तो आप बार भी बना सकते हैं, ठीक है। और भी ऑप्शन है, देखिए इंसर्ट करना चाहते हैं, लाइन बनाना चाहते हैं तो इस प्रकार से लाइन दे सकते हैं। और आपके पास एरिया है तो कोई एरिया इस प्रकार से कुछ भी आप जैसा चाहे वैसा डिजाइन दे सकते हैं, ठीक है। अदर यहाँ पे तमाम सारे मिल जाएंगे, तो कोई भी एक आपको बना देनी है जो उसमें कहा जाए। तो आशा करते हैं अब आपको समझ में आ गया होगा। बाकी जो टॉपिक्स हैं इसमें जैसे कि एम्प्लॉय की स्प्रेडशीट बनानी है, सैलरी वगैरह, इसमें लिस्ट ऑफ डेजिग्नेशन में एमडी डालना है, तो ये थोड़ा सा फॉर्मूला बेस्ड काम है, थोड़ा सा डिफिकल्ट काम है, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियोस में <clears throat> बताया हुआ है, प्लेलिस्ट में वो वीडियोस अवेलेबल है, प्लीज़ उनको आप देख लें। अब हम चल रहे हैं इसी में आपका नया टॉपिक ऐड करने जा रहे हैं जो कि हमारा होगा पावर पॉइंट का पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, जिनको कि हम लोग libre office में इम्प्रेस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो इम्प्रेस है, आप चाहें तो libre office इम्प्रेस पे काम कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए इम्प्रेस दिया हुआ है, libre office इम्प्रेस, या फिर आप काम कर सकते हैं जो हमारा पॉपुलर है, ये है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पावर पॉइंट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। अब इसमें कुछ नई सेटिंग्स वगैरह और कैसे कैसे क्वेश्चन इसमें बनते हैं उसके बारे में सीखेंगे। तो बहुत ही इजी टॉपिक है ये, बहुत ही सिंपल टॉपिक है आपका पावर पॉइंट, ठीक है। इसको भी हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए बोला गया है set up a new presentation for three slides आपको बनानी है और सभी में आपको मास्टर स्लाइड को अप्लाई करना है, अप्लाई ये थीम आपको एक लगानी है, इंक्लूड करना है ऑटोमेटिक पेज नंबर सभी के बॉटम में और फुटर में, ठीक है। प्लेस करना है एक clip art, pen and pencil का लोगो आपको एक कॉर्नर में डालना है और add the following text in heading slide में डालना है जिसका कि आपका ये ये फॉन्ट रहेगा। तो ये बहुत सी बेसिक सी सेटिंग्स होती हैं आपको करनी होती है, लेकिन ये बहुत से बच्चे नहीं कर पाते हैं क्योंकि वो पहली बारी सब थ्योरी तो पढ़ने लगते हैं पेपर पास करने के चक्कर में, लेकिन बहुत से बच्चों के पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं होते हैं, तो उस कारण से उन लोगों को ये नहीं आता है, ठीक है। बहुत से बच्चे विलेज से बिलोंग करते हैं तो उनको तो काफ़ी दिक्कतें होती हैं। तो आप यहाँ पे कर लें, आपका आपका देखिए सेंटर जाता है आपके नाइलेट के इंस्टीट्यूट में, आपके डिस्ट्रिक्ट में, आपके शहर में जहाँ भी इंस्टीट्यूट होंगे वहाँ पे वो सेंटर जाते हैं आपके। तो वहाँ पे जब सेंटर जाएगा तो आपको कंप्यूटर मिलेगा वहाँ पे, ठीक है। कंप्यूटर पे आपको बैठा दिया जाएगा अलग अलग बच्चे को, वहाँ पे आपसे करने को कहा जाएगा, जो भी आपका Practical आएगा सब बच्चे अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे ओपन करके रखेंगे प्रोग्राम को, हर एक फाइल को अलग अलग, और एग्जामिनर आएगा आपके कंप्यूटर पे देखेगा आपने क्या क्या बनाया है, उसके अनुसार वो अपने कॉपी में ए बी सी डी जो भी लिख के चला जाएगा अपना, ठीक है। क्योंकि आपको नंबर तो मिलते नहीं, आपको ग्राफ में आपका जो है ग्रेड दिया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब आपको सिंपल सा बोलना है, हमको ऐड करने हैं इसमें, मान लीजिए कि एग्जांपल तौर पर समझा देते हैं। एक तो आपको स्लाइड को ओपन करना है, उसको सेव करना है पहले, ठीक है, और उसमें मास्टर स्लाइड को अप्लाई करना है। थ्री स्लाइड्स आपको लगानी है। तो स्लाइड्स कैसे आप लगाएंगे, देखिए ये आपकी एक स्लाइड है, यहाँ पे लिखा होता है स्लाइड, इसमें आप जाके आउटलाइन देख सकते हैं कितनी आउटलाइन लगी हुई। तो इसमें ऐड करने के लिए इस पर हमको क्लिक करना होता है इस प्रकार से राइट क्लिक, और यहाँ पे ऑप्शन होता है न्यू स्लाइड का, यहाँ से ऐड कर सकते हैं या फिर यहाँ से भी जाके आप ऐड कर सकते हैं। ये आपका न्यू स्लाइड, ठीक है। अब इसमें से आपको मिल जाती है डिजाइन, कैसा आपको डिजाइन देना है, टाइटल वाला देना है या टू कंटेंट का देना है या ब्लैंक देना है, कैसा भी, ठीक है। इसी पे हम तीन स्लाइड लगा देते हैं। इस प्रकार से हमारी तीन अलग अलग स्लाइड्स आ गई। अब सिंपल सा बोला है हमको इसमें टाइटल दे देना है, तो कोई भी आप टाइटल दे देते हैं यहाँ पे, ठीक है। मान लीजिए हम लिख देते हैं O Level Practical, हमने ये टाइटल दे दिया, इसको उठा के हम रख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसमें हम डाल देते हैं कोई कलर, यहाँ पे गए फॉर्मेट वाले ऑप्शन में जा सकते हैं या फिर यहाँ से भी आप कलर डाल सकते हैं, कोई वो नहीं है, ठीक है। लेकिन फॉर्मेट पे जाएंगे तो आपको दोनों ऑप्शन मिलते हैं, एक डिजाइनिंग करने का ऑप्शन मिल जाता है, देखिए आप बैकग्राउंड में भी कलर डाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं इस प्रकार से। इसको बड़ा करना है, होम पे गए, बोल्ड कर दिया और यहाँ से आपने इसको बड़ा कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। नंबर डालने की आपको जरूरत नहीं है, इस प्रकार से आपने बना दिया, ठीक है। <clears throat> दूसरा चीज़ है इसमें क्या बोल रहा है, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं यहाँ पे, इसको आप जैसा चाहें वैसा रख सकते हैं। अब ये, अब आपको बोल रहा है तीन स्लाइड तो आपने बना ली, ठीक है। उसके बाद आपको कह रहा है पेज नंबर और ये सारी चीज़ें आपको डालनी है यहाँ पे बॉटम में, हेडर एंड फुटर पे आपको पेज नंबर वगैरह लगाने हैं। तो उसके लिए हमको क्या करना है, इंसर्ट पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा हेडर एंड फुटर का ऑप्शन। तो अब हेडर एंड फुटर में देखिए इंक्लूड आपको टाइम एंड डेट डालनी है, नहीं डालनी है। हमको क्या डालना है, स्लाइड का नंबर डालना है, फुटर में डालना है और हेडर में डालना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे नंबर आप अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ फुटर आ जाएगा, यहाँ पे अपना नंबर आप पेज नंबर डाल देंगे। इसलिए यहाँ पे आप डाले चाहे ना डाले, देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे पेज नंबर यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है, ये देखिए हल्का सा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए नंबर दो सौ हो रहा होगा, यहाँ पे नंबर तीन सौ हो रहा होगा। और कोई टेक्स्ट डालना चाहते हैं, जैसे कि इसमें तो खाली बोला गया है include automatic page number bottom of the footer में डालना है, बॉटम में डालना है, हमने साइड में लगा दिया है, तो आप इसको बॉटम में भी इंसर्ट करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जहाँ पे चाहे वहाँ पे इसको आप मूव करा सकते हैं, यहाँ पे रख सकते हैं, या उस जब आप सेटिंग कर रहे हैं तो उस, उस समय भी आप इसको यहाँ पे जैसे कि हमने लगाया था पेज नंबर, ठीक है, फुटर में, तो इसको आप एक ये है आपका पेज नंबर हेडर में, ठीक है। तो हेडर में भी आप पेज नंबर लगा सकते हैं, पेज नंबर हेडर फुटर पे दोनों जगह अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए वन टू थ्री इसको आप हटा के आप इसको यहाँ से हटा के आप इसको उठा के यहाँ पे रख सकते हैं, या ऑटोमेटिक भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। आपको ये लिखने की जरूरत नहीं है, इसमें हमने कुछ टेक्स्ट डाला नहीं इसलिए यहाँ पे ब्लैंक आ रहा है। तो ये मान लीजिए तीन हमने स्लाइड लगा दी, वन टू थ्री से बॉटम में इसको रख दिया। ओके, सिंपल सा आप इसको कर सकते हैं। और उसके बाद अप्लाई करना है थीम, कोई एक थीम आपको डाल देनी है तो जो जो तीनों में अप्लाई हो जाए, तो उसके लिए हमको जाना है डिजाइन पे, ठीक है। यहाँ पे आपकी सारी मास्टर डिजाइन्स होती हैं, यहाँ पे आपकी सारी थीम्स होती हैं, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट जो थीम आपको मिलती हैं, तो इसमें इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे और सारी थीम आ जाएंगी। तो इस प्रकार से आप अप्लाई कर देंगे तो तीनों ही में आपके ऑटोमेटिकली थीम लग जाएगी। जो सी आप लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं, इसलिए इसमें लग जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। मान लीजिए यही हमने लगा दी, कोई एक सिंपल सी आप ले लें, ठीक है, जो सही आपको टेक्स्ट में लगे। चलिए यही लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इसको हम चेंज कर लेते हैं कलर वगैरह, ठीक है। इस प्रकार से हो गया। अब इसमें बोल रहा है आपका, और इसमें क्या क्या सेटिंग्स आपको करनी होती हैं। अप्लाई हमने मास्टर स्लाइड इसमें लगा दी, ठीक है। मास्टर स्लाइड हमने इसमें गए और यहाँ से हमने मास्टर स्लाइड को लगा दिया। अब इसमें एनिमेशन देना चाहते हैं तो ये यहाँ देखिए मास्टर स्लाइड के कस्टम एनिमेशंस होते हैं आपके, स्लाइड स्लो में जाके या फिर एनिमेशन में जाके इसके कस्टम एनिमेशन लगा सकते हैं। ये हमको बेसिकली अभी लगाना नहीं है, ठीक है, इसको भी छोड़ देते हैं। आपको बोला है प्लेस क्लिप आर्ट, ये पेंसिल और ये सारे इमेज वगैरह इसमें ऐड करने हैं, ठीक है। तो क्लिप आर्ट के लिए इंसर्ट पे जाना है आपको, यहाँ पे मिलेगा क्लिप आर्ट, इधर साइड में आपका ओपन हो जाएगा, आप डाल सकते हैं यहाँ पे पेन। तो देखिए पेन आपके सामने, अगर अवेलेबल होगा तो आ जाएगा, नहीं होगा तो नहीं आएगा, ठीक है। दोनों ही चीज़ इसमें अवेलेबल नहीं है, कभी कभार नहीं शो होता है, ठीक है। वेब कलेक्शन पे क्लिक कर देते हैं तो देखिए अगर ना शो हो यहाँ पे तो आप गो पे क्लिक कर दें तो यहाँ पे जितने भी होंगे ऑफिस के टूल्स वगैरह वो आ जाएंगे। तो पेन एंड पेंसिल का आपका बोल रहा है, ठीक है, तो उसमें देख लेते हैं अवेलेबल होगा तो मिल जाएगा, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, आप अलग अलग से ऐड करा सकते हैं, या जो फिर इसमें जो दिए हों आप कोई भी इमेज इसमें लेके इसमें ऐड करा दें सिंपल सा, क्योंकि कभी कभार इसमें इमेज नहीं दिए होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे आपको इमेज कभी कभार नहीं मिलेंगे, तो आप सिंपल सा जाएँ, मान लीजिए पेन पेंसिल है, हम इसी को ऐड करा लेते हैं, ये है आपका, ठीक है। तो इसको उठा के आप कहीं भी रख लेंगे। अब आप चाहते हैं कि ये तीनों स्लाइड पे हमारे पे आए, तो सिंपल सा उसके लिए आपको देखिए क्या करना है, आपको करना है इसकी डुप्लीकेट कर लेनी है, ठीक है। डुप्लीकेट स्लाइड जब आप कर लेंगे तो इस प्रकार से ये तीनों पे आ जाएगा, ठीक है। बाकी ये जो स्लाइड है इनको हम डिलीट कर देते हैं, तो देखिए जब डुप्लीकेट करेंगे तो तीनों पे सेम स्लाइड आ जाएगी, ठीक है। अब इसमें आप एनिमेशन देना चाहते हैं तीनों पे, तो यहाँ पे चले जाएं एनिमेशन पे और सभी स्लाइड्स पे आप इस पर इस प्रकार से क्लिक करके आप एनिमेशन लगा सकते हैं। तो इसको रन कराना चाहते हैं, देखिए काफ़ी फास्ट है, इसको हम स्लो कर लेते हैं, इसको हम बंद कर देते हैं यहाँ से, और इसको हम रन करा कर देख लेते हैं। स्लाइड स्लो पे जाएंगे और आ, आप यहीं पे बिगनिंग पे क्लिक करके इस प्रकार से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। जैसे आप माउस क्लिक करेंगे तो आपका ये रन इस प्रकार से होगा, ठीक है। तो ये था आपका इजी सा बेसिक सा प्रोग्राम जो आपको इसमें क्रिएट करना था। बाकी इसमें हेडिंग वगैरह दी गई है तो वो आप अपने अनुसार सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने आपको सिंपल सा समझाने के तौर पे उतनी चीज़ें बेसिक आपको बता दी, ठीक है। और तो इसमें बोल नहीं रहा है, इसमें आपका ऑन this second slide पे आपको ये सब लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपको ये सारा कुछ लिखना है, इसमें जो दिया गया है उसकी सेटिंग चेंज करनी है। पॉसिबल आपको यहाँ पे देखिए टाइमिंग दिस ये सारी चीज़ें डालनी है, वीकली वाइज उसमें आपको बुलेट लगा कर डालनी है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ें हैं। उसके बाद बोला है ऑन this second slide में आपको ये लिखना है create a pie chart using following data, तो ये आप पाई चार्ट बना सकते हैं, ठीक है। थर्ड स्लाइड में आपको देखिए ये बोला है आपको लिखना है, उसके बाद उसमें फॉन्ट का ये सारा चीज़ें होनी चाहिए। तो ये जैसे जैसे बोलता जा रहा है वही आप सेटिंग इसमें इजी इजीली करते जाएं। अब ये देखिए यहाँ पे बोला गया set up a new presentation, चार स्लाइड आपको बनानी है। पहली स्लाइड में आपको क्या करना है, include automatic slide number in left align में आपको ऑटोमेटिक नंबर डाल देना, ठीक है। उसके बाद एंटर करना है हेडिंग में आपको न्यू वेबसाइट, ठीक है। उसके बाद आपको एंटर करना है यहाँ पे सब हेडिंग डालनी है, उसमें आपको लिखना है प्रपोज वेब पेज। सिंपल सा है, देखिए मैं बता दे रहा हूँ आपको करने का तरीका। अभी हम न्यू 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 फाइल को ले लेते हैं, ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे क्लिक करके। अब आपको यहाँ पे बोलना है आपको लेना है तीन स्लाइड बनानी है, और पहली स्लाइड पे आपको क्या करना है, पहली स्लाइड पे आपको तो लेफ्ट में नंबर डालना है, उसको लिखना है हेडिंग में डालना है न्यू वेबसाइट। तो सिंपल सा है, अभी हम कौन सा पे काम कर रहे थे इसको हम हटा देते हैं। अभी पहले आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया। यहाँ पे बोल रहा है न्यू वेबसाइट, ठीक है, बहुत सिंपल सा है, इसको आप समझ लें एक बार तो आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे हमने डाल दिया न्यू वेबसाइट, ठीक है, इसको हटाते हैं इधर और इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं। न्यू वेबसाइट हमने डाल दी यहाँ पे, इसको ऊपर कर लेते हैं। और ये सब सब टाइटल है, ठीक है। सब टाइटल में हमको डालना है प्रपोज्ड वेब पेजेस, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहीं से और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देते हैं। आप लिख लीजिएगा, कॉपी पेस्ट आप ना करिएगा, ठीक है। प्रपोज्ड वेब पेजेस इसमें लिखना था सब टाइटल में, तो हमने लिख दिया, इसको बोल्ड कर दिया, इस प्रकार से आ गया आपका, ठीक है। उसके बाद है insert any appropriate image below the heading for animation effect. कोई भी इमेज ले लेना है तो आप यहाँ से इमेज अपने पिक्चर से ले सकते हैं या इमेज अपना क्लिप आर्ट से ले सकते हैं, ठीक है। तो हम सिंपल से मान लीजिए हम न्यू वेबसाइट पे काम कर रहे हैं तो इसको ही ले लेते हैं, यहाँ पे डाल देते हैं कोई इमेज इस प्रकार से, ठीक है। न्यू वेबसाइट का यहाँ पे इमेज हमने डाल दिया, सिंपल सा।
ठीक है, insert an appropriate image below heading the effect, हमने हेडिंग के बीच में डाल दिया। उसके बाद हमको क्रिएट ए hyperlink डालना है जो कि इमेज पे होगा, ठीक है। तो इमेज पे हमको hyperlink डालना है गूगल डॉट कॉम। तो देखिए ये कैसे करते हैं, ये भी आप सीख लीजिए। तो इसको हम कर लेते हैं यहाँ से कॉपी, ये लिंक को हमको इसमें ऐड कराना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करके क्लिक कर देंगे hyperlink पे और यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे, इस पेस्ट कर देंगे एड्रेस और ओके पे क्लिक कर देंगे। तो अब क्या होगा, जैसे हम इस इमेज पे जाएंगे तो हमको ये लिंक यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए हमने यहाँ पे hyperlink लगाया हुआ, एडिट hyperlink पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए काम कैसे करेगा, ठीक है। तो इसको काम कराने के लिए हमको पहले इसको रन कराना पड़ेगा, ठीक है। तो हम चलते हैं एनिमेशन पे, स्लाइड स्लो पे और बिगनिंग पे क्लिक करते हैं। तो देखिए जैसे हम इस पे माउस ले जाएंगे, देखिए can not download the information required. अब इस पे लिंक जो है वो काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो हमको लिंक इस पे काम कराना है, तो ये कैसे काम करेगा, तो हम एडिट करते हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसको पहले आप सेव कर लें। सबसे पहले तो इस फाइल को आप सेव कर लेते हैं कंट्रोल एस दबा के न्यू वेबसाइट नाम से, ठीक है, और इसको रन कराते हैं अब। तो यहाँ पे स्टूडेंट आप सिंपल सा इसमें hyperlink लगा सकते हैं, यहाँ पे एडिट करके आप जो भी लिंक देना चाहते हैं वो यहाँ पे इजीली इसका hyperlink दे सकते हैं। गूगल डॉट कॉम आपके में हो सकता है वर्क करे, इसमें जो है वर्क नहीं कर रहा है, कुछ सेटिंग्स की प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आप इसमें यहाँ पे लिंक दे सकते हैं Google dot com, Facebook dot com जो भी। और इंसर्ट करना है इसमें sound from the clip organiser. तो यहाँ पे कोई आपको साउंड इंसर्ट करना है तो इसमें सबसे पहले तो हम स्लाइड्स ऐड कर लेते हैं और इसमें हमको साउंड इंसर्ट करना है। तो इंसर्ट पे जाएंगे, यहाँ पे साउंड का ऑप्शन होता है, यहाँ से आप कोई फाइल ले सकते हैं या फिर इसमें ही आपके कुछ साउंड्स आपके जो इसमें ऑर्गेनाइजेशन में पड़े होते हैं यहाँ से आप साउंड वगैरह ले सकते हैं, ऑटोमेटिकली जो है इसमें ऐड हो जाते हैं। या फिर अपने फाइल पे चले जाएं, अपने कंप्यूटर से कोई साउंड वगैरह आपके पास हो तो वो भी आप इसमें ईजिली ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी हो आप इसमें साउंड ले लें इस प्रकार से सैंपल वीडियोस में से, या फिर बेसिकली साउंड फाइल चाहिए होती है एम पी थ्री ये सारी कोई फाइल हो तो आप इसमें ऐड करा सकते हैं। तो मैं देख लेता हूँ अगर हमारे पास कोई फाइल अवेलेबल होगी तो जैसे कि यूट्यूब साउंड, ठीक है। तो मान लीजिए कोई भी साउंड हम ले लेते हैं इसमें सिंपल सा, तो इस प्रकार से इसमें म्यूजिक आपकी ऐड हो जाएगी। जब जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पे आइकन आ जाता है साउंड का, तो दो साउंड यहाँ पे ऐड हो गए हैं। तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे साउंड है वो आपका ऑटोमेटिकली आ जाता है, ठीक है। इसमें आपका प्ले हो जाता है। दो साउंड इसमें हमने ऐड कर दिए। उसके बाद आपसे क्या कहा जा रहा है इसमें करने के लिए, आ, उसके बाद आपको करना है ऑन सेकंड स्लाइड में आपको जाना है, क्रिएट करना है एक पाई चार्ट और जिसमें कि आपको ये सारी चीज़ें बनानी है। तो सिंपल सा है, सेकंड चार्ट में आप चले जाएं, इंसर्ट पे क्लिक करें और आ, हमको करना है चार्ट। तो चार्ट इस प्रकार से आपको बनाना है, पाई चार्ट इस प्रकार से, ठीक है। ये आप ऐसे ना बनाएं, पहले आप पूरी डिटेल को यहाँ पे बना लें। हमको टेबल बनानी थी तो टेबल के रूप में पहले आप डेटा को तैयार कर लें।
जैसा ये टेबल बनाई गई है तो टाइप ऑफ ट्रिप यहाँ पे सारी डाल के इस प्रकार से डेटा को यहाँ पे तैयार कर लें इस प्रकार से, ठीक है। तो दो या तीन लाइन का है, इसको हटाते हैं और टेबल पे क्लिक करते हैं, इसको करते हैं चार, इसको भी करते हैं चार। इस प्रकार से आप पहले एक टेबल बना लें यहाँ पे इस प्रकार से। यहाँ पे आप लिख लें ट्रिप, ठीक है। और जो जो इसमें कहा गया बेसिकली दो ही लाइन की है, इसमें दो दो लाइन का है। तो जब भी आप गए हो 2021 में गए हो 2022 में गए हो, तो यहाँ पे उसका पूरा प्लान तैयार कर लें। और क्या कहा जा रहा है इसमें, गो गोदीप, ठीक है, जो जो सिटी के नाम हो वो यहाँ पे डाल दें इस प्रकार से। एग्जाम्पल के तौर पे आपको मैं बता दे रहा हूँ, जैसे कि गोवा आपने डाल दिया, ठीक है। और क्या बोला जा रहा है इसमें, कितना खर्चा आपका आया वो यहाँ पे लिखा गया है। तो इस प्रकार से आप जो भी लिख दें, ठीक है, इस प्रकार से लिख देंगे। अब इसको आपको कन्वर्ट कर देना है टेबल को पाई चार्ट में रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे आप इजीली इसको कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसको आप सेलेक्ट कर लें और इंसर्ट करा लें आप यहाँ पे जाके चार्ट में आपका, ठीक है, पाई चार्ट बोल रहा है आपका, तो पाई चार्ट में इसको इंसर्ट करा लें, तो यही फाइल आपकी जो है कन्वर्ट हो जाएगी पाई चार्ट में। तो बहुत ही सिंपल सा है, आपको सेकंड वाले में यही करना था। और थर्ड वाले स्लाइड में हमको करना है कुछ लिखना है पहले तो, और उसको जो फॉन्ट रहेगा, फॉन्ट रहेगा, टाइम रोमन रहेगा, साइज 24 रहेगा, ये रहेगा। और लास्ट वाली स्लाइड में हम insert a movie from your computer, तो अपने कंप्यूटर से आपको एक मूवी इसमें ऐड करानी है, ठीक है। तो वो भी सिंपल सा है, वो भी आपको अभी हम दिखा देते हैं। तो देखिए पाई चार्ट आपका इस प्रकार से तैयार होकर आ गया, ठीक है, बन के आ गया। वही जो हमने डेटा इसमें दिया था उसके अनुसार आप इसको यहाँ पे कैटेगरी अनुसार जो भी डेटा है इसको फिलअप कर सकते हैं आप इजीली, ठीक है। यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हैं। तो ये है स्टूडेंट इसको बनाने का तरीका, सिंपल सा है और जो भी चीज़ें आप ऐड करना चाहते हैं वो इसमें ऐड कर पाएंगे। तो आशा करते हैं आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई होंगी कैसे इसमें काम करना है। फोर्थ स्लाइड में आपका क्या बोल रहा था वो भी आपको बता देते हैं। तो फोर्थ स्लाइड में आपको मूवी ऐड करनी है, तो मूवी ऐड करने के लिए आपको सिंपल सा इंसर्ट पे क्लिक करना। देखिए यहाँ मूवी का ऑप्शन होता है, यहाँ पे जाके अपने सिस्टम से जो भी वीडियोज़ हैं, जैसे कि अभी एक सैम्पल वीडियो जो आपके सिस्टम में पड़ी होती है, इसको ही आप यहाँ पे ऐड करा देंगे तो ये चलने लगेगी, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल सा आप मूवी को भी ऐड करा सकते हैं। When click पे जब क्लिक करेंगे तो ये काफ़ी बड़ा साइज है, तो ये आपके यहाँ पर रन करेगी, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, काफ़ी लोगों को आता होगा बच्चों को, ठीक है, तो इसमें कोई कठिन काम नहीं है। और देखिए यहाँ पे ये मूव आपके साउंड वगैरह लगे हुए हैं, साउंड सारा चीज़ आपका प्ले होगा, ठीक है। यहाँ पे प्ले हो रहा है हमारे पास, ठीक है। ये आपकी वीडियो है, तो यहाँ पे देखिए वीडियो इस प्रकार से चलेगी, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा आज का टॉपिक। यही आपको स्लाइड में स्लाइड्स में करना होता है, अलग अलग आपको काम यहाँ पे दिए जा सकते हैं, तो इसमें कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट काम मेरे अनुमान से नहीं है, ठीक है। जो बेसिक काम था वो मैंने आपको सिखा दिया सारा चीज़। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको मिलेंगे, आपको क्वेश्चन पढ़ते चले जाना है, क्या क्या कह रहा है, एक एक स्टेप आपको दिखाई देगा, आप उसके अनुसार उसको चेंजमेंट करते चले जाएं, ठीक है। तो बेसिक सेटिंग्स ही मैंने बता दी, इसमें बहुत सारा काम होता है, एडवांस काम होता है, जैसे डिजाइनिंग वगैरह है, कस्टम एनिमेशन है, हर एक स्लाइड पे आप एनिमेशन, जैसे कि इस पर ही एनिमेशन देना चाहते हैं तो आप कस्टम एनिमेशन पे चले जाएंगे और यहाँ पे जाके इफेक्ट वगैरह होते हैं तमाम सारे, ठीक है। तो इनमें से भी आप कोई इफेक्ट दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप इसको चेक कर सकते हैं, देखिए इफेक्ट इस प्रकार से, ठीक है। तो जैसा चाहते हैं वैसा आप दे सकते हैं, यहाँ पे लेकर के इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो भी है वो ऑटोमेटिकली आपका सारा सब कुछ काम करेगा, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, लेकिन जो आपसे पूछा जाए उतना ही आप करें प्रैक्टिकल में, एडवांस चीज़ें वहाँ पे ना करें। तो thank you for watching, video को यहीं पे हम एंड करते हैं। मैंने आपको एम एस एक्सेल और पावर पॉइंट के कुछ बेसिक टिप्स आपको दे दिए, प्रोग्रामिंग किस प्रकार से इसमें पूछी जाती है। तो इसी प्रकार के आपको क्वेश्चन मिलेंगे, सारे मेनू आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल हैं, जो जो चीज़ें पूछी जाए वो यहाँ पे चले जाए। लगभग आपको इंसर्ट वाले में ही picture, clip art, photo add करना, शेप ऐड करना, अब मान लीजिए कोई शेप ऐड करना है इस प्रकार से स्माइली वगैरह, तो यहाँ से आप शेप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा है, कोई वो कठिन नहीं है इसमें, ईजी है, आप आराम से इसको कर लेंगे, मुझे पता है कि आप कर लेंगे, ठीक है। तो thank you for watching, video को लाइक शेयर जरूर कर दें, और कोई डाउट हो और पीडीएफ नोट जिनको परचेज करना हो प्रोग्रामिंग के लिए, जैसे कि सी लैंग्वेज की, पाइथन की और आपके एचटीएमएल की कोडिंग के लिए और आपकी आईओटी के लिए, उसके लिए हमारे पास पूरी पीडीएफ अवेलेबल है। वो मैं यहाँ पे समझा नहीं सकता हूँ क्योंकि वो काफ़ी फिर लेंथी हो जाएंगे, उसको समझाने का मतलब नहीं बनता, मान लीजिए नहीं आया क्वेश्चन तो ये भी है, ठीक है। तो thank you for watching, next topic में हम लोग बात करेंगे एचटीएमएल की।